और कोरोना महामारी की तीसरी लहर की आशंका के बीच कांवड़ यात्रा को मंजूरी देने के यूपी सरकार के फैसले पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई की जाएगी। कोर्ट ने इस पूरे मामले पर खुद ही संज्ञान लिया है और कोर्ट ने कहा कि उत्तराखंड ने कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए कांवड़ यात्रा रद्द कर दी है, लेकिन ऐसा जो है यूपी में नहीं किया गया। राज्य सरकारों का ये रवैया लोगों को भ्रमित करने वाला है। इस मामले में कोर्ट ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और केंद्र सरकार को नोटिस जारी कर दिया है और आज सुबह साढ़े ग्यारह से दोपहर बारह बजे के बीच सुनवाई किए जाने की जो समय सीमा है वो तय की गई थी। हालाँकि आपको बता दें कि न्यायमूर्ति आर एफ नरीमन और न्यायमूर्ति बी आर गवई की पीठ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस बयान का भी यहाँ पर जिक्र किया है, जिसमें पीएम मोदी ने कहा था कि कोविड को रोकने के प्रयासों में कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता। पीठ ने कहा कि 25 जुलाई से धार्मिक यात्रा शुरू करने की अनुमति देने के उत्तर प्रदेश सरकार के फैसले के बाद लोग हैरान हैं। उधर यूपी सरकार के स्वास्थ्य मंत्री जयप्रताप ने कहा कि आगामी 25 जुलाई को राज्य में शुरू हो रही कांवड़ यात्रा में कोविड प्रोटोकॉल के साथ-साथ इस मामले में सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए जाने वाले सभी दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन किया जाएगा। हर साल निकलने वाली कांवड़ यात्रा के लिए इस वक्त जिला स्तरीय अधिकारियों के साथ विचार विमर्श करके तैयारियां की जा रही हैं। साथ ही कांवड़ यात्रा निकालने के सरकार के आदेश पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा संज्ञान लिए जाने के बारे में पूछे जाने पर स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि सुनवाई के दौरान जो भी दिशा निर्देश जारी किए जाएँगे उस पर हम विचार विमर्श करेंगे। इस बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पिछले हफ्ते ही कांवड़ यात्रा की सुरक्षा और तैयारियों का जायजा लेने के लिए अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की थी। बढ़ते अगली खबर की ओर, जहाँ कश्मीर में आतंक के खिलाफ सुरक्षा बलों का ऑपरेशन क्लीन लगातार जारी है। श्रीनगर के सौरा इलाके में देर रात से आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ चल रही है और इस मुठभेड़ में दो आतंकी अब तक ढेर हो चुके हैं। इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। सुरक्षा बलों ने दो आतंकवादियों के शव भी बरामद कर लिए हैं और इस मुठभेड़ में सीआरपीएफ के दो जवानों के घायल होने की खबर भी सामने आई है। तो वहीं पिछले कुछ दिनों से लगातार अलग-अलग जगहों पर मुठभेड़ हो रही है और सुरक्षा बलों ने कई आतंकियों को ढेर किया है कि दूसरे और जम्मू कश्मीर पुलिस ने बांदीपोरा से आतंकियों के तीन मददगारों को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, गोला बारूद, नकली सिम और नकली दस्तावेजों समेत कई सामान बरामद भी किए जा चुके हैं।
तो वहीं देश में करीब पिछले पंद्रह दिनों से कोरोना संक्रमण की स्थिति ज्यों की त्यों बनी हुई है। हर दिन करीब चालीस हजार नए केसेस सामने आ रहे हैं और रोजाना 500 से लेकर हजार संक्रमितों की मौत हो रही है। शुक्रवार सुबह को स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में करीब अड़तीस हजार नौ सौ उनचास नए कोरोना केसेस सामने आए हैं, जबकि 542 संक्रमितों की जान चली गई। इससे पहले गुरुवार को इकतालीस हजार आठ सौ छह नए कोरोना केसेस दर्ज किए गए थे। तो वहीं पिछले 24 घंटे में चालीस हजार छब्बीस लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं। ऐसे में वर्तमान में कोरोना एक्टिव केस 4 लाख से ज्यादा बने हुए हैं, जबकि चार लाख तीस हजार लोग अभी भी कोरोना संक्रमित हैं, जिनका इलाज चल रहा है। कोरोना से अब तक कुल चार लाख बारह हजार पांच सौ इकतीस लोगों की मौत हो चुकी है। अच्छी खबर यह है कि अब तक कुल तीन करोड़ एक लाख तिरासी हजार लोग कोरोना संक्रमण से ठीक हो चुके हैं। महामारी की शुरुआत से लेकर अब तक कुल तीन करोड़ दस लाख छब्बीस हजार लोग संक्रमित हुए थे। इस बीच स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार 15 जुलाई तक देश भर में उनतालीस करोड़ तिरपन लाख कोरोना वैक्सीन के डोज दिए जा चुके हैं। बीते दिनों अड़तीस लाख अठहत्तर हजार टीके भी लगाए गए। और वहीं भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के अनुसार अब तक 44 करोड़ कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं और बीते दिन करीब उन्नीस दशमलव पांच पांच लाख कोरोना सैंपल टेस्ट किए गए हैं, जिसका पॉजिटिविटी रेट तीन फीसदी से कम रहा। साथ ही आपको बता दें कि देश में कोरोना के मामलों में लगातार उतार चढ़ाव की जो स्थिति है वो बनी हुई है। ऐसे में कई राज्य ऐसे भी हैं जहां पर कोरोना के मामलों में काफी गिरावट देखी गई है।